नमश्कार दोस्तों, स्वागत है आपका व्यापार लर्निंग हब में तो आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जब कभी आपके बिजनस में कोई भी परचीस किया हुआ प्रोडक्ट आप किसी भी रीजन से वापस रिटर्न करते हैं तो उसके entry आप कैसे करें? उसके लिए आपको बनाना होता है debit note आएगे देखते हैं कैसे ही इसके लिए आप सबसे पहले व्यापार उपन करें अब व्यापार में आपको debit note की entry के दो options मिलते हैं पहला कि आप यहाँ add more बटन पर click करें यहां आपको मिलेगा purchase return याने की debit note उस पर click कर दें या फिर आप चाहिए तो shortcut की alt plus l key का इस्तुमाल करके भी debit note form open कर सकते हैं तो आपको इस तरह से debit note की window दिखाई देगी अब यहां आप customer का नाम, उनकी details, साथ ही invoice number याने की जब आपने सामान purchase किया था तो जो invoice बनाया था उसका number ताकि आपका ये return उस invoice के against adjust हो जाए और आप future में इसे track भी कर पाएं उसके बाद products जो return हो रहे हैं उनकी details, received amount में amount अगर आप अपने vendor से पैसा return ले रहे हैं अगर नहीं तो उसे खाली छोड़ दे और फिर इसे save कर देंगे लेकिन इसे बनानी में आपका काफी समय जाता है इसलिए व्यापार आपको देता है एक simple और अशान तरीका वो आप तब इस्तमाल कर सकते हैं जब आप debit note को उसके particular purchase invoice के साथ ही adjust करना चाहते हैं तो उसके लिए आप left menu में purchase section में purchase invoices पर click करें जहां आपको सभी invoices दिखाई देंगे अब यहां आप search bar में वो invoice search करेंगे जिसका product return हो रहा है और ये search आप कर सकते हैं party name wise, invoice number wise, date wise, amount wise या invoice balance wise किसी भी तरीके से example के लिए हम search कर रहे हैं wiki electronics तो हमें इनके दो invoices दिख रहे हैं और हमें इसमें से पांच टारिक वाले invoice के अगिंस debit note बनाना है तो उसके सामने मौजू 3 rots पर click करें और convert to return option पर click कर दें ऐसा करते ही आप देखेंगे कि debit note automatically ready है with all the required details जैसे कि vendor का नाम, invoice number और item details अब यहाँ item list में आप बाकी products को इस तरह delete icon का इस्तमाल कर delete कर देंगे और सिफ वही products list में रखेंगे जिनका आपको debit note बनाना है जैसे for example हमारे इस invoice में से हमने POCO C3 return किया है और POCO X3 तो हम नीचे वाले दो items को delete कर देंगे और क्योंकि हम इस vendor से products लेते रहते हैं इसलिए हम अभी इनसे कोई payment receipt नहीं कर रहे हैं क्योंकि हमारा कोई amount already pending है तो ये उसमें adjust हो जाएगा या फिर हम इनके balance को next invoice में adjust कर लेंगे तो हमें यहाँ पर received amount में amount एंटर करने की जरूरत नहीं है और इसके बाद इसे save कर देंगे साथ ही आप जब चाहें report section में party statement में जाकर ये transactions चेक भी कर सकते हैं तो इस तरह बहुत ही आसान तरीके से आप David note याने की purchase return की entry कर सकते हैं तो अभी व्यापार डाउनलोड करें और पूरा business manage करें with व्यापार app डाउनलोड लिंक आपको description box में मिल जाएगा हमें आशा है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को like करें और अपने व्यापारी दोस्तों के साथ इसे share भी करें ऐसे ही अन्य tutorial वीडियो को देखने के लिए हमारे YouTube चैनल को अभी subscribe करें और सबसे पहले हमारे वीडियो देखने के लिए बैल आइकन को दबाना बिल्कुल न भूले अगर आपको व्यापार से related कोई भी जानकारी चाहिए हो तो आप हमें call कर सकते हैं या WhatsApp भी कर सकते हैं हमें संपर करनी की जानकारी स्क्रीन पर मौजूद है व्यापार इस्तमेल करने के लिए धन्यवाद हैपी व्यापारिंग